हाँ तो दोस्तों Dreamfolks Services के क्वार्टर वन के नंबर्स आ चुके हैं तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको Dreamfolks Services के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, अगर हम यहाँ पे रेवेन्यू के नंबर्स की अगर हम बात करेंगे तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में ये नंबर 61 परसेंटेज से बढ़ा है और ये नंबर आया है 160 करोड़ पे। तो देखा जाए तो यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस पे जो रेवेन्यू का नंबर है, यहाँ पे काफी अच्छे तरीके से हमें ग्रोथ हुआ नजर आ रहा है। और उसमें भी अगर आप देखोगे जो पहले वाला क्वार्टर था तो ये जो नंबर है कंपनी के, ये अप्रैल से जून वाले क्वार्टर के और इसका जो कंपेरिजन है वो जनवरी से मार्च वाले क्वार्टर से। तो देखिए, जनवरी में जो ओमिक्रॉन वाली वेव चल रही थी तो उसकी वजह से थोड़े फ्लाइट वगैरह कैंसिल हुए थे, तो उसकी वजह से वहाँ पे इतने ज़्यादा लोग एयरपोर्ट पे नहीं जा रहे थे। अब अगर हम यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस पर अगर हम रेवेन्यू नेट प्रॉफिट के नंबर की अगर हम बात करेंगे तो ये नंबर 50 परसेंटेज से बढ़ा है और ये नंबर आया है 13 करोड़ पे। तो देखा जाए तो यहाँ पे सिक्वेंशियल बेसिस की जो ग्रोथ है वो हमें यहाँ पे काफी अच्छी नजर आती है। और अगर हम यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस की अगर हम बात करेंगे तो पिछले साल इसी सेम क्वार्टर में कंपनी का रेवेन्यू का नंबर 24 करोड़ पे था और अभी ये नंबर हमें 160 करोड़ पे नजर आता है। तो देखिए, डेफिनेटली अगर आप देखोगे तो पिछले साल इसी सेम क्वार्टर में हमने कोविड की सेकंड वेव देखी थी, तो उसकी वजह से ये नंबर हमें इतना ज़्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी देखने को मिल रहा है। लेकिन मेरे ख्याल से आपने ये नंबर इतना ज़्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी वे में नहीं लेना चाहिए। बाकी अगर हम प्रॉफिट की बात करेंगे तो अभी 13 करोड़ का प्रॉफिट है और जबकि पिछले साल इसी सेम क्वार्टर में ये नंबर हमें 1.3 करोड़ के लॉस में नजर आता है। तो ऑल ओवर देखा जाए तो कंपनी के नंबर्स हमें यहाँ पे अच्छे नजर आते हैं और आज ये कंपनी लिस्ट हुई है। अगर हम देखेंगे मोर देन 50% के प्रीमियम पे यहाँ पे ये कंपनी हमें लिस्ट होती हुई नजर आई है और अभी अगर हम करंटली देखेंगे तो 45% के प्रीमियम पे ये कंपनी ट्रेड हो रही है। तो देखिए, अगर हम अभी कंपनी के मार्केट कैप की अगर हम बात करेंगे, लगभग ढाई हजार करोड़ का मार्केट कैप हमें कंपनी का नजर आता है और अभी लगभग साढ़े तेरह करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने रिपोर्ट किया है। तो अगर हम ऑन एन एवरेज अगर हम देखेंगे लगभग ये नंबर्स अगर कंपनी के होते हैं तो मोर देन फिफ्टी करोड़ का नेट प्रॉफिट कंपनी का पूरे साल में हो सकता है। और उसके हिसाब से अगर आप देखोगे अभी जो करंट प्राइस है उसके हिसाब से पचास का पी रेशियो में कंपनी का नजर आता है। तो देखिए, इसके अलावा और कोई कंपनी लिस्टेड भी नहीं है, तो उस तरीके से देखा जाए तो मार्केट थोड़े प्रीमियम वैल्यूएशन इस कंपनी को दे सकता है। और अगर एयरपोर्ट पे अगर आप देखोगे, ये डेफिनेटली आने वाले टाइम पे जो एयरपोर्ट पे जो ट्रैवलिंग है वो बढ़ने वाली है। और जिस तरीके से नए नए लॉन्जेस अभी ओपन हो रहे हैं, खास करके मुंबई और जो मेट्रो सिटीज़ है वहाँ पर अगर आप देखोगे, हाँ, जो बड़े बड़े स्पेसीज में लॉन्जेस ओपन हो रहे हैं तो वहाँ पर डेफिनेटली इस कंपनी के लिए स्कोप हमें नजर आती है। तो देखिए, अगर आप एक एग्रेसिव इन्वेस्टर है, आपको लगता है कि आने वाले टाइम पे फ्लाइट में जो ट्रैवलिंग है वो इंडिया में इंक्रीज होने वाला है, तो डेफिनेटली ये जो कंपनी है ये आपके रडार पे होनी चाहिए। और मेरे ख्याल से लगता है कि जो हमारी एयरलाइन कंपनीज है उनके कंपैरिजन में मेरे ख्याल से ये जो एक एसेट लाइट जो बिजनेस मॉडल है इनका, उसमें मेरे ख्याल से यहाँ पे ज़्यादा रिटर्न्स आपको मिल सकते हैं। तो दोस्तों, मैं होप करता हूँ कि Dreamfolks Services के पूरे क्वार्टर वन के नंबर के बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.